हिंदी में लॉस्ट एंड फाउंड फार्मूला पर बहुत सी फिल्में बनी हैं। वक्त, जॉनी मेरा नाम, यादों की बारात, अमर अकबर एंथनी जैसी कई फिल्मों में इस फॉर्मूले का सक्सेसफुली यूज़ किया गया, खासकर सत्तर के दशक में। मगर इसकी शुरुआत फोर्टीज़ में ही हो गई थी। फिल्म थी उन्नीस सौ तैंतालीस में आई किस्मत। नाइन्टीज़ में एंटी हीरो का कॉन्सेप्ट भी काफ़ी फेमस हुआ और शाहरुख खान को ये रिस्क लेने के लिए काफ़ी सराहना भी मिली। लेकिन इस कॉन्सेप्ट की शुरुआत भी किस्मत फिल्म से मानी जाती है। ये फिल्म बनी थी BOMBAY Talkies के बैनर तले। उस समय के बाकी स्टूडियोज़ की तरह BOMBAY Talkies की फिल्मों में भी स्त्री और समाज से जुड़े मुद्दों पर फोकस किया गया, लेकिन कुछ अलग तरह से। उन फिल्मों में एक तरह के सोफिस्टिकेशन के साथ-साथ ग्लैमर भी था और स्टार्स की चमक भी। पहली बॉलीवुड दीवा, पहली फीमेल म्यूजिक डायरेक्टर इसी स्टूडियो की देन थी। BOMBay Talkies अपने समय के सबसे बड़े स्टूडियोज़ में से एक था, जिसकी स्थापना Himanshu Rai और उनकी दूसरी पत्नी Devika Rani ने की थी। Himanshu Rai ने कोलकाता में वकालत की डिग्री ली और बैरिस्टर बनने के इरादे से लंदन पहुंच गए, लेकिन वहां जाकर उनका झुकाव थिएटर की तरफ हो गया। उनकी मुलाकात हुई लेखक Niranjan Pal से। उनके लिखे नाटक द गॉडेस में Himanshu Rai ने मुख्य भूमिका निभाई। वो नाटक बहुत कामयाब रहा और तब उन्होंने लॉ छोड़कर थिएटर पर फोकस किया। ये नाटक जिस ड्रामा ट्रूप का था, वहीं एक जर्मन अभिनेत्री भी काम करती थीं, जिनका नाम था मैरी हेनली। Himanshu Rai और मैरी एक दूसरे से प्रेम करने लगे और फिर दोनों ने शादी कर ली। उनकी एक बेटी भी हुई। इसी दौरान Himanshu Rai ने कुछ साइलेंट फिल्मों का निर्माण किया। द लाइट ऑफ एशिया, जिसमें उन्होंने ही गौतम बुद्ध की भूमिका भी निभाई, फिर Shiraz, a throw of dice और कर्मा। कर्मा अपने चार मिनट लंबे ऑन स्क्रीन किसिंग सीन के लिए बहुत चर्चित हुई। लेकिन अ थ्रो ऑफ डाइस वो फिल्म है जिसके दौरान Himanshu Rai Devika Rani से मिले। Devika Rani उनसे करीब दस साल छोटी थीं और बेहद खूबसूरत भी। तब तक Himanshu Rai अपनी फिल्मों की वजह से इंग्लैंड और जर्मनी में काफ़ी मशहूर हो चुके थे और Devika Rani के लिए उनका व्यक्तित्व बहुत बड़ा था और वो उनसे काफ़ी प्रभावित भी थीं। Himanshu Rai पर भी Devika Rani की प्रतिभा और खूबसूरती की गहरी छाप पड़ चुकी थी। फिर Himanshu Rai ने Devika Rani से शादी कर ली और उनके साथ भारत लौट आए। BOMBay Talkies की स्थापना 1934 में हुई थी और बहुत ही कम समय में वो अपने समय का एक बड़ा स्टूडियो बन गया था।
मुंबई के मलाड में बने BOMBAY Talkies के स्टूडियो में साउंड प्रूफ स्टेजेस के अलावा लेबोरेटरी, एडिटिंग रूम और प्रीव्यू थिएटर भी था। BOMBAY Talkies भारत का पहला कॉरपोरेट स्टूडियो था, जिसमें करीब 400 लोग काम करते थे। उनमें उच्च कोटि के टेक्नीशियंस भी थे जो यूरोप से बुलाए गए थे। डायरेक्टर Franz Osten और cinematographer Joseph Wirsching, set designer, sound engineer सब जर्मन थे। indian film making में BOMBAY Talkies ने बहुत हाई स्टैंडर्ड सेट किए, न सिर्फ टेक्निकली बल्कि एस्थेटिकली भी। उन्होंने ऐसे सामाजिक विषयों पर फिल्म बनाने का रिस्क लिया जिन्हें पहले किसी ने छूने की हिम्मत नहीं की थी। स्टूडियो की ज़्यादातर फिल्में हिट रहीं और ज़्यादातर को आज भी क्लासिक की श्रेणी में रखा जाता है। BOMBAY Talkies की पहली फिल्म जवानी की हवा 1935 में आई, जिसमें Devika Rani हीरोइन थीं और नजमुल हसन हीरो। शूटिंग के दौरान दोनों एक दूसरे की तरफ आकर्षित हो गए और ये प्रेम इस कदर हावी हुआ कि अगली फिल्म जीवन नैया की शूटिंग के बीच में ही वो दोनों बिना किसी को बताए मुंबई छोड़कर कोलकाता चले गए। लेकिन Shashdhar Mukherjee के समझाने पर और कुछ शर्तों के साथ Devika Rani Himanshu Rai के पास वापस मुंबई आई। फिल्मी दुनिया का फलसफा भी है ना, शो मस्ट गो ऑन। तो जीवन नैया की शूटिंग फिर से शुरू की गई, लेकिन अब मुश्किल थी नए हीरो की। वो हीरो Himanshu Rai को दिखाई दिया अपने लैब असिस्टेंट में, जो थे Ashok Kumar. हालांकि Ashok Kumar कहते रहे कि उन्हें एक्टिंग नहीं आती है, पर Himanshu Rai बोले कि वो हम सिखा देंगे, उसकी चिंता मत करो। इस तरह Ashok Kumar जीवन नैया से हीरो बन गए। ये फिल्म तो कोई ख़ास नहीं चली, मगर Ashok Kumar और Devika Rani की अगली फिल्म Achhut Kanya सुपरहिट रही।
बन बन बोलूं रे।
मैं बन का पंछी बन के संग संग डोलूं रे।
मैं बन की चिड़िया बन के बन बन बोलूं रे।
उन्नीस सौ उनतालीस तक BOMBAY Talkies में इज्जत, जीवन प्रभात, प्रेम कहानी, सावित्री, भाभी, निर्मला, वचन और कंगन जैसी फिल्मों का निर्माण हुआ। इनमें से ज़्यादातर फिल्मों में Devika Rani हीरोइन थीं। उनकी खूबसूरती की चर्चा हर जगह हुआ करती थी। उनके एक्टिंग स्टाइल की तुलना ग्रेटा गार्बो से की जाती थी, इसीलिए उन्हें इंडियन ग्रेटा गार्बो भी कहा जाता था। उनके ग्रेस, ग्लैमर, अभिनय और खूबसूरती की वजह से ही उन्हें first lady and first diva of Indian cinema कहा जाता है। Devika Rani और नजमुल हसन वाली घटना के बाद से Himanshu Rai की निजी ज़िंदगी कोई खुशगवार नहीं थी। फिर दूसरे विश्व युद्ध के शुरू होने से स्टूडियो पर भी असर पड़ने लगा। उस पर एक और घटना घटी। उनके लंदन के साथी Niranjan Pal, जो शुरू से BOMBay Talkies में बतौर लेखक काम कर रहे थे, उनसे भी Himanshu Rai की अनबन हो गई।
हालात काफ़ी बिगड़ने लगे थे और सब कुछ संभालने की कोशिश में Himanshu Rai पर इतना स्ट्रेस पड़ा कि 1940 में उनका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया और 16 मई 1940 में सिर्फ 48 साल की उम्र में उनकी मौत हो गई। उनकी मौत के बाद मेजर शेयर होल्डर होने की वजह से BOMBay Talkies का कंट्रोल Devika Rani के हाथों में आ गया और यहीं से स्टूडियो दो गुटों में बंट गया। एक में Devika Rani के साथ Amiya Chakraborthy और दूसरे में Shashdhar Mukherjee और Ashok Kumar थे। ऐसे हालात में कई लोग स्टूडियो छोड़कर चले गए, जिनमें पहली female music director Saraswati Devi भी थीं, जिन्होंने शुरुआत ही BOMBay Talkies से की थी। उनकी जगह ली Anil Biswas ने और तभी आई film Kismat, जिसने एक ही सिनेमा हॉल पर सबसे ज़्यादा दिन चलने का रिकॉर्ड बनाया। साथ ही उस समय की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी बनी। किस्मत के बारे में ज़्यादा जानने के लिए जो अलग से वीडियो बनाया गया है आप उसे देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।
धीरे आरे बादल धीरे आरे बादल धीरे धीरे जा।
मेरा बुलबुल सो रहा है, मेरा बुलबुल सो रहा है, शोर गुल न मचा।
किस्मत से पहले बंधन, पुनर्मिलन, झूला, नया संसार जैसी मशहूर फिल्में आ चुकी थीं और बाद में भी आईं, मगर अंदरूनी आपसी विवाद ने BOMBay Talkies को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। 1943 में Shashdhar Mukherjee ने भी BOMBay Talkies छोड़ दिया और राय बहादुर चुन्नीलाल के साथ भागीदारी में अपना अलग स्टूडियो बनाया फिल्मिस्तान, जिसमें उनके साथ BOMBay Talkies के कई और लोग भी शामिल हुए, जिनमें Ashok Kumar और Gyan Mukherjee भी थे। 1945 में Devika Rani ने सिनेमा को छोड़कर रशियन पेंटर स्वेतोस्लाव रोरिक से शादी कर ली और BOMBay Talkies का पूरा आर्काइव अपने साथ ले गईं। बाद में उन्होंने वो सारा मटेरियल न्यूयॉर्क के निकोलस रोरिक म्यूजियम में भेज दिया। लेकिन BOMBay Talkies की कहानी यहीं पर ख़त्म नहीं होती। Devika Rani के जाने के बाद Ashok Kumar, जो BOMBay Talkies के एक मेजर शेयर होल्डर थे, उन्होंने वापसी की तो आखिरी सांसें लेता हुआ स्टूडियो फिर से जीने लगा। 1948 में आई फिल्म जिद्दी, जिसने देवानंद को तो शोहरत दिलाई ही, किशोर कुमार को भी प्लेबैक का मौका इसी फिल्म से मिला।
जीने की तमन्ना कौन करे, कौन करे।
BOMBay Talkies की 1942 में आई फिल्म बसंत में मधुबाला ने बतौर बाल कलाकार बेबी मुमताज़ के नाम से डेब्यू किया था और जिस फिल्म से वो एक हीरोइन के रूप में मशहूर हुई वो भी BOMBay Talkies की ही फिल्म थी। उन्नीस सौ उनचास में आई महल, जो बेहद कामयाब हुई। इन मशहूर और कामयाब फिल्मों के बावजूद स्टूडियो में सब कुछ ठीक नहीं था और आखिरकार उन्नीस सौ तिरपन में BOMBay Talkies में फिल्म निर्माण बंद हो गया। संग्राम, मशाल, माँ जैसी कुछ और फिल्मों के बाद आखिरी फिल्म रही उन्नीस सौ चौवन में आई बादबान।
कंगन, बंधन, झूला, नया संसार, किस्मत, पुनर्मिलन, महल जैसी कई कालजयी फिल्में बनाने वाले BOMBay Talkies से कला, संगीत, नृत्य, लेखन आदि के क्षेत्र की चुनी हुई प्रतिभाएं जुड़ी थीं। कई मशहूर स्टार्स को इस स्टूडियो ने मौका दिया, जिनमें Ashok Kumar, मधुबाला के अलावा दिलीप कुमार भी BOMBay Talkies की ही खोज थे। उन्होंने 1944 की फिल्म ज्वार भाटा से फिल्मों में कदम रखा। बतौर लीड एक्ट्रेस लीला चिटनिस भी यहीं से उभरी। Niranjan Pal के अलावा जे एस कश्यप BOMBay Talkies के शुरुआती स्क्रिप्ट राइटर थे, जिन्होंने 1940 तक BOMBay Talkies की फिल्मों के गीत भी लिखे। कंगन फिल्म से बतौर गीतकार कवि प्रदीप भी स्टूडियो का हिस्सा बन गए। Anil Biswas, पन्नालाल घोष, पी एल संतोषी, Gyan Mukherjee, Amiya Chakraborthy, इन सब ने मिलकर BOMBay Talkies की प्रतिष्ठा को बढ़ाया और उसे उन ऊंचाइयों तक पहुंचाया जहां फिल्म इतिहास में वो सबसे अलग खड़ा दिखता है।
आएगा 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 आने वाला आएगा आएगा आएगा।